अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग बच्चों? खैरियत से हैं? और आप लोगों ने अपनी टर्मिनोलॉजी को समझा था? कितने सीज़न थे? होते हैं पाकिस्तान में? चार सीज़न होते हैं, winter, spring, summer and autumn. So अब हम स्टार्ट कर रहे हैं एक स्टोरी के साथ। क्या है ये स्टोरी, देखते हैं। Laiba's birthday invitation. So start करते हैं स्टोरी से। On fourteenth May Khadija got a birthday invitation from her friend Laiba. Khadija को लाइबा ने बर्थडे इनविटेशन भेजा। Laiba's birthday on the twenty first of May. अच्छा, लाइबा का बर्थडे कब होता है? ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मई को। खदीजा की बड़ी बहन हफ्सा ने पूछा, लाइबा आपका बर्थडे पार्टी है क्या? Khadija counted and said it is after seven days. और खदीजा ने जवाब दिया, हाँ ये तो सात दिन के बाद है। हफ्सा ने कहा, it means after a week. अच्छा, तुम्हारा मतलब है एक हफ्ते बाद। खदीजा ने कहा, अच्छा एक हफ्ते का मतलब होता है सात दिन। तो खदीजा ने बोला, yes, a week has seven days and a month has thirty days और thirty one, except for February. February के अलावा। अच्छा, फेब्रुअरी के अलावा क्यों? फिर फेब्रुअरी में क्या होता है? फेब्रुअरी में ना तो थर्टी डेज़ होते हैं ना ही थर्टी वन डेज़ होते हैं, बल्कि या तो ट्वेंटी एट डेज़ होते हैं और या फिर ट्वेंटी नाइन डेज़ होते हैं। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ? खदीजा ने पूछा, Hafsa, how many days in a year? तो एक साल में कितने दिन होते हैं, महीने होते हैं? ट्वेल्व मंथ्स। वाओ, एक साल में बारह महीने होते हैं। Khadija asked, Hafsa told her in a whole year we have three hundred sixty five days. Okay, तो जब बारह महीने होते हैं तो कुछ महीने थर्टी डेज़ के होते हैं, कुछ महीने थर्टी वन डेज़ के होते हैं और कुछ एक ट्वेंटी नाइन का होता है। जब हम इनको ऐड करते हैं तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज़ बनते हैं। She asked her sister, my birthday is on twenty four August, how much days to go? उसने क्या किया, अपनी बहन से पूछा, अच्छा तो फिर मेरा बर्थडे ट्वेंटी फोर को आता है, ट्वेंटी फोर के आने में कितने दिन रह गए?
Hafsa brought the calendar and said, Hafsa calendar ले आई और कहा, देखो आज है fourteenth May. It means seventeen days of May. इसका मतलब है सत्रह दिन मई के। थर्टी डेज ऑफ जून मतलब जून के तीस दिन और इकतीस दिन जुलाई के, तेईस दिन अगस्त के। तो इतने सारे डेज हैं। It means all together 101 days. इसका मतलब है टोटल हो गए हैं 101 दिन। You have to wait for your birthday. It is important to know how to read the calendar. लेकिन देखा, कैलेंडर इस्तेमाल करना आना कितना ज़रूरी है। अगर आपको कैलेंडर यूज़ करना नहीं आता है तो आप सीख लें, क्योंकि देखा हफ्सा ने कैसे खदीजा ने खदीजा को इफ़ेक्टिवली बताया कि कैसे आपके कितने दिन रह गए हैं, क्योंकि उसको कैलेंडर पढ़ना आता था। So Hafsa said, yes dear and you should learn it, और आपको सीखना चाहिए। This is how calendar reading is important. आपने देखा कैलेंडर रीडिंग कितनी इंपॉर्टेंट है। So this is how we read the calendar. आपको भी कैलेंडर रीड करने आना चाहिए। इससे आपको अपनी बर्थडेज का वेट करने में आसानी होगी और बहुत सारे प्रॉब्लम्स के लिए भी, वेकेशन के डेट्स के काउंट करने के लिए भी आसानी होगी, है ना। सो आई होप आप अपने कैलेंडर्स लेंगे आज और बैठ के अपने सारे इवेंट्स के डेज काउंट करेंगे। I will see you in the next class. In case of any problem आप टीचर से पूछें। और आपका होमवर्क क्या है? होमवर्क में आपने स्टोरी टेलिंग करनी है, अपने सिस्टर को स्टोरी सुनानी है और ट्रांसलेट भी करना है। I will see you. अल्लाह हाफिज़।